Hello students, मैं आपके साथ हूँ Problem set 19 को लेकर। अभी Problem set 19 में हम क्या देखेंगे, राइट प्रॉपर सिंबल फ्रॉम ये लेस देन, ग्रेटर देन और इक्वल इन द बॉक्सेस। ओके, कौन सा सिंबल आएगा बॉक्स में ये हमें राइट करना है। सो यहाँ पे देखो, यहाँ पे दो फ्रैक्शंस दिए हैं, उनके बीच में बॉक्स है। वही फर्स्ट फ्रैक्शन है थ्री बाई सेवन, दूसरा फ्रैक्शन भी थ्री बाई सेवन है। सो ये इक्वल इक्वल है कि नहीं? सो यहाँ पे हम क्या लिखेंगे, इक्वल सिंबल। ओके, नाउ अभी नेक्स्ट फ्रैक्शन देखो, three by eight, two by eight. अभी इन दोनों का डिनोमिनेटर क्या है, दोनों फ्रैक्शन का सेम सेम डिनोमिनेटर है। सो यहाँ पे देखो, अगर दोनों फ्रैक्शन का डिनोमिनेटर सेम है सो हम उनके न्यूमरेटर को कंपेयर करेंगे। न्यूमरेटर में जो न्यूमरेटर ग्रेटर रहेगा ना, वो फ्रैक्शन को क्या करेंगे, बोलेंगे हम ग्रेटर फ्रैक्शन बोलेंगे। सो फाइव बाई नाइन क्या है, ग्रेटर, क्योंकि इसका न्यूमरेटर क्या है, डिनोमिनेटर सेम है। डिनोमिनेटर के बाद न्यूमरेटर को चेक किया, न्यूमरेटर इसका ग्रेटर, वो नंबर क्या, वो फ्रैक्शन क्या रहेगा, ग्रेटर फ्रैक्शन रहेगा। सो डिनोमिनेटर सेम है, डिनोमिनेटर सेम होने के बाद भी न्यूमरेटर चेक करेंगे। न्यूमरेटर में जो नंबर, जो जिसका, जिस फ्रैक्शन का न्यूमरेटर ग्रेटर रहेगा वो फ्रैक्शन क्या रहेगा, ग्रेटर रहेगा। ओके, अभी सेकंड नंबर हो गया। अभी थर्ड नंबर चेक करो, इसका भी क्या है, डिनोमिनेटर सेम नंबर है, डिनोमिनेटर सेम है, न्यूमरेटर जिसका ग्रेटर वो फ्रैक्शन ग्रेटर। अभी ये फ्रैक्शन चेक करो, एग्जांपल नंबर फोर, दोनों का डिनोमिनेटर क्या है, इसका फिफ्टीन है, इसका थर्टी है। डिनोमिनेटर सेम नहीं है, न्यूमरेटर भी सेम नहीं दिया है यहाँ पे। तो हम क्या करेंगे, डिनोमिनेटर सेम करके लेंगे। अभी देखो फिफ्टीन को अगर थर्टी करना है सो कौन से नंबर से मल्टीप्लाई करना, फिफ्टीन टू ज़ा थर्टी। सो हम यहाँ पे क्या करेंगे, देखो फिफ्टीन को टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो न्यूमरेटर में जो फाइव है उसको भी टू से ही मल्टीप्लाई करना होगा, सब क्या बन जाएगा, डिनोमिनेटर हमारा दोनों का सेम बनेगा। सो यहाँ पे देखो, यहाँ पे बॉक्स निकालती हूँ, यहाँ पे टेन बाई थर्टी। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, फाइव टू ज़ा टेन, तो यहाँ पे टेन लिख रही हूँ, यहाँ पे क्या हो जाएगा, थर्टी हो जाएगा। सो यहाँ पे बॉक्स रहेगा और यहाँ पे भी ten by thirty. Okay, so मुझे अभी बताओ ये टेन बाई थर्टी और टेन बाई थर्टी क्या हो गया, इक्वल हो गया। सो इसका मतलब क्या है, यहाँ पे हमें इक्वल का साइन देना होगा। ओके, इक्वल का सिंबल देना होगा। अभी एग्जाम्पल नंबर फाइव देखो, फाइव में क्या है, दोनों का न्यूमरेटर सेम है। सो सेम न्यूमरेटर का रूल क्या है, अगर दोनों का न्यूमरेटर सेम है तो जिसका डिनोमिनेटर लेस नंबर रहेगा ना वो फ्रैक्शन क्या रहेगा, ग्रेटर। अभी यहाँ पे न्यूमरेटर दोनों का सेम है, सो इन दोनों में से फाइव और टू में से, टू और फाइव में से कौन सा, आ, कौन सा नंबर छोटा है, टू छोटा है। तो जिसका न्यूमरेटर सेम है, जिन दोनों फ्रैक्शन का न्यूमरेटर सेम है तो हम डिनोमिनेटर को चेक करेंगे, जिसका डिनोमिनेटर छोटा रहेगा वो फ्रैक्शन ग्रेटर नंबर रहेगा। तो देखो इसका डिनोमिनेटर छोटा है तो ये फ्रैक्शन क्या हो गया, ग्रेटर नंबर हो गया। सो यहाँ पे ये रूल क्या होना, क्या करना पड़ेगा, फॉलो करना पड़ेगा। न्यूमरेटर सेम है, जिसका डिनोमिनेटर स्मॉल नंबर वो क्या रहेगा, ग्रेटर फ्रैक्शन। ओके, यहाँ पे ग्रेटर फ्रैक्शन। अभी यहाँ पे भी देखो इन दोनों का भी न्यूमरेटर सेम है तो जिसका डिनोमिनेटर स्मॉल नंबर वो फ्रैक्शन क्या रहेगा, ग्रेटर नंबर रहेगा, जैसे मैंने अभी यहाँ पे बताया आपको। ओके, यहाँ पे जैसे बताया वैसे यहाँ पे फॉलो हो रहा है। यहाँ पे भी देखो, यहाँ पे दोनों का न्यूमरेटर सेम है, अगर सेम न्यूमरेटर है जिसका डिनोमिनेटर लेस नंबर वो क्या रहेगा, वो फ्रैक्शन ग्रेटर फ्रैक्शन रहेगा। सो, देखो इसका न्यूमरेटर स्मॉल नंबर है, तो ये फ्रैक्शन डिनोमिनेटर स्मॉल नंबर है, वो फ्रैक्शन क्या रहेगा, ग्रेटर नंबर रहेगा। यहाँ पे भी क्या है, न्यूमरेटर सेम है, तो जिसका डिनोमिनेटर स्मॉल नंबर वो फ्रैक्शन क्या रहेगा, ग्रेटर फ्रैक्शन रहेगा। सो यहाँ पे भी हमने दे दिया। अभी हम एग्जाम्पल नंबर 9 देखो, फाइव बाई सिक्स, यहाँ पे सिंबल, यहाँ पे बॉक्स है, यहाँ पे ग्रेटर देन सिंबल दिया है वन बाई एट। अभी यहाँ फाइव बाई सिक्स ग्रेटर कैसा होगा, यहाँ पे देखो, अभी फाइव बाई सिक्स वैसे ही लिया। अभी हमें क्या करना है, सिक्स के लिए और एट के लिए क्या करना है, कॉमन मल्टीपल ढूंढना है। सिक्स और एट के लिए अगर कॉमन मल्टीपल ढूंढना है तो क्या करना होगा, सिक्स का और एट का टेबल लिखना होगा। मैंने यहाँ पे सिक्स का और एट का टेबल लिखा है। अभी देखो सिक्स के टेबल में ट्वेंटी फोर आ रहा है और एट के टेबल में ट्वेंटी फोर आ रहा है। सो फर्स्ट वाला कौन सा सेम नंबर रहेगा दोनों टेबल में वो देखना है, उसको हम बोलते हैं कॉमन मल्टीपल। अभी सिक्स और एट के लिए ट्वेंटी फोर ये कॉमन मल्टीपल आ रहा है, इसका मतलब क्या है, दोनों टेबल में ट्वेंटी फोर आ रहा है। सो अभी हम सिक्स को कौन से नंबर से मल्टीप्लाई करेंगे तब ट्वेंटी फोर आ जाएगा, one two three four, six four ज़ा ट्वेंटी फोर। तो मैंने यहाँ पे क्या कर दिया, सिक्स को फोर से मल्टीप्लाई कर दिया। इसको फोर से करेंगे तो उसके न्यूमरेटर जो है उसको भी फोर से मल्टीप्लाई करना होगा, नहीं तो हमारा जो सॉल्व करेंगे ना वो गलत हो जाएगा। अभी यहाँ पे देखो एट को कौन से नंबर से करेंगे, थ्री से, वन टू थ्री, क्योंकि एट थ्री से ट्वेंटी फोर आ रहा है, इसलिए हम एट को क्या करेंगे, थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे, तब यहाँ पे क्या आ जाएगा, ट्वेंटी फोर आ जाएगा। और इसको थ्री से करें, उसका जो न्यूमरेटर है उसको भी थ्री से मल्टीप्लाई करना होगा। यहाँ पे मैंने कर लिया। सो यहाँ पे देखो फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी आ रहा है और सिक्स फोर ज़ा ट्वेंटी फोर आ रहा है। सो यहाँ पे थ्री ट्वेंटी फोर, अगर डिनोमिनेटर सेम है तो जिसका अभी देखो यहाँ पे हमने जो रूल्स देखे हैं डिनोमिनेटर सेम डिनोमिनेटर, अगर डिनोमिनेटर सेम है तो हम न्यूमरेटर को चेक करेंगे, जिसका न्यूमरेटर ग्रेटर नंबर रहेगा ना, ये फाइव, इन दोनों में से फाइव क्या है, ग्रेटर न्यूमरेटर है out of this two. So जिसका न्यूमरेटर ग्रेटर नंबर रहेगा वो फ्रैक्शन क्या रहेगा, ग्रेटर। अभी इन दोनों में इसका न्यूमरेटर ट्वेंटी है, यहाँ पे थ्री है, सो ट्वेंटी क्या हो गया, ग्रेटर न्यूमरेटर हो गया। डिनोमिनेटर सेम होने के बाद हमने न्यूमरेटर चेक किया, जिसका न्यूमरेटर ग्रेटर नंबर वो वो फ्रैक्शन क्या रहेगा, ग्रेटर नंबर रहेगा, इसलिए हमने क्या कर दिया यहाँ पे ग्रेटर सिंबल, इसको ही हमने यहाँ पे सॉल्व कर दिया। अगर ये ग्रेटर है तो ये भी ग्रेटर हो जाएगा, इसलिए हमने यहाँ पे क्या कर दिया, ग्रेटर सिंबल रख दिया। अभी यहाँ पे देखो five by twelve one by six, five by twelve और वन बाई सिक्स में अभी देखो यहाँ को, यहाँ पे सिक्स है, हम सिक्स को ट्वेल्व बना सकते हैं, सिक्स को टू से मल्टीप्लाई किया तो ये ट्वेल्व बन जाएगा। तो मैं यहाँ पे लिख रही हूँ, यहाँ पे क्या आ जाएगा फाइव बाई ट्वेल्व, यहाँ पे बॉक्स और यहाँ पे वन इंटू और यहाँ पे जो डिनोमिनेटर है उसको भी हमें टू से मल्टीप्लाई, यहाँ पे टू से करेंगे तो यहाँ पे भी टू से ही करना होगा। सो क्या आ जाएगा हमारा यहाँ पे फाइव बाई ट्वेल्व और टू बाई ट्वेल्व आ जाएगा। ओके, फाइव बाई ट्वेल्व और टू बाई ट्वेल्व। अभी यहाँ पे फाइव बाई ट्वेल्व और टू बाई ट्वेल्व है, तो मुझे बताओ कौन सा ग्रेटर नंबर रहेगा, दोनों का डिनोमिनेटर सेम है, डिनोमिनेटर जब सेम रहेगा जिसका न्यूमरेटर ग्रेटर नंबर वो फ्रैक्शन क्या रहेगा, ग्रेटर रहेगा। अभी फाइव बाय यहाँ पे फाइव और यहाँ पे इसका मतलब है इसका न्यूमरेटर ग्रेटर है तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, ग्रेटर सिंबल आ जाएगा। ओके, नाउ हमारा एग्जाम्पल नंबर इलेवन, यहाँ पे देखो सेवन बाई एट, यहाँ पे फोर्टीन बाई सिक्सटीन। सो हम, हम हम क्या करते हैं, दोनों का डिनोमिनेटर सेम करके लेते हैं, तब हम क्या करेंगे, सिंबल दे देंगे। यहाँ पे एट है, यहाँ पे सिक्सटीन है। सो एट को हम टू से मल्टीप्लाई किया तो सिक्सटीन हो जाएगा। सो यहाँ पे मैं टू से मल्टीप्लाई कर रही हूँ। सो इसको टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो इसको भी टू से ही मल्टीप्लाई करना होगा। सो यहाँ पे क्या आ जाएगा, फोर्टीन बाय सिक्सटीन आ जाएगा। यहाँ पे बॉक्स, यहाँ पे भी fourteen by sixteen. So equal equal मिल रहा है कि नहीं? सो इसका मतलब क्या होगा, हमें यहाँ पे इक्वल सिंबल देना होगा। ओके, यहाँ पे हमें इक्वल सिंबल देना होगा। सो ये इक्वल आ गया। अभी twelve number example four by nine, four by nine, ये भी क्या है, इक्वल है, यहाँ पे इक्वल सिंबल दे देंगे। अभी यहाँ पे चेक थर्टीन एग्जाम्पल में देखो, थर्टीन नंबर एग्जाम्पल में क्या है, यहाँ पे एटीन है, यहाँ पे नाइन है। सो नाइन को हमने टू से मल्टीप्लाई किया तो एटीन बन जाएगा, इसको टू से करेंगे तो उसका जो न्यूमरेटर है उसको भी टू से मल्टीप्लाई करना होगा। सो यहाँ पे क्या आ जाएगा, फाइव बाई एटीन, यहाँ पे बॉक्स, और यहाँ पे क्या आ जाएगा, two by eighteen. So denominator same है, अगर डिनोमिनेटर सेम है तो जिसका न्यूमरेटर ग्रेटर नंबर वो फ्रैक्शन क्या रहेगा, ग्रेटर। डिनोमिनेटर सेम है, न्यूमरेटर चेक किया, ये इसका न्यूमरेटर ग्रेटर नंबर है, वो फ्रैक्शन क्या रहेगा, ग्रेटर। हमारे रूल ही बता रहे हैं। देखो डिनोमिनेटर क्या है, सेम दोनों का सेम है, डिनोमिनेटर सेम है तो जिसका न्यूमरेटर ग्रेटर नंबर, इन दोनों में से इसका न्यूमरेटर ग्रेटर नंबर है वो फ्रैक्शन क्या रहेगा, greater. Five by nine greater than three by nine, इसका न्यूमरेटर ग्रेटर नंबर है तो इसको ग्रेटर सिंबल दे दिया। अभी देखो यहाँ पे टू बाई थ्री और फोर बाई सेवन, अभी टू बाई थ्री और फोर बाई सेवन को यहाँ पे क्या करेंगे हम, टेबल लिखेंगे टू का और सेवन का, और क्या करेंगे कॉमन मल्टीपल ढूंढेंगे दोनों के लिए। नो अभी देखो मैंने यहाँ पे थ्री का और सेवन का सेवन का टेबल राइट कर लिया है, दोनों में कॉमन मल्टीपल ढूंढना है। यहाँ पे ट्वेंटी वन और इसमें भी ट्वेंटी वन आ रहा है, इसका मतलब क्या है, थ्री को अब जब हम सेवन से मल्टीप्लाई करेंगे तब ट्वेंटी वन आ जाएगा। सो यहाँ पे मैं थ्री को सेवन से मल्टीप्लाई करती हूँ और सेवन को थ्री से मल्टीप्लाई, one two three, seven three का ट्वेंटी वन आ रहा है, इसलिए हमें क्या करना पड़ेगा, इसको थ्री से मल्टीप्लाई करना होगा। इसको थ्री से करेंगे तो इसका जो न्यूमरेटर रहेगा उसको भी थ्री से मल्टीप्लाई करना होगा। इसको थ्री से मल्टीप्लाई किया, अभी देखो यहाँ पे हमने थ्री को सेवन से मल्टीप्लाई किया, इसका डिनोमिनेटर को सेवन को से किया, सो जिसको उसका जो न्यूमरेटर है उसको भी हम सेवन से मल्टीप्लाई करेंगे। सो यहाँ पे क्या आ जाएगा, सेवन टू ज़ा फोर्टीन और थ्री सेवन ज़ा यहाँ पे ट्वेंटी वन और यहाँ पे बॉक्स, यहाँ पे फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व और यहाँ पे डिनोमिनेटर क्या है, ट्वेंटी वन है। Okay twenty one. So denominator same है तो जिसका न्यूमरेटर ग्रेटर नंबर है ना वो फ्रैक्शन क्या रहेगा, ग्रेटर। सो इसका मतलब क्या है, डिनोमिनेटर सेम है, न्यूमरेटर में जो नंबर ग्रेटर, जो जिसका न्यूमरेटर ग्रेटर वो फ्रैक्शन क्या रहेगा, ग्रेटर। सो यहाँ पे भी हमें क्या करना पड़ेगा, ग्रेटर का ही सिंबल देना होगा। अंडरस्टैंड? ओके, अभी फोर्टीन नंबर एग्जाम्पल हो चुका है भाई हमारा फिफ्टीन नंबर एग्जाम्पल। यहाँ पे भी three by seven, four by nine, यहाँ भी हम क्या करेंगे, सेवन का और नाइन का टेबल लिखेंगे, दोनों में कॉमन मल्टीपल ढूंढेंगे। ओके, क्योंकि हमें डिनोमिनेटर क्या करना है, सेम करके।
नाउ हमारा फिफ्टी नंबर एग्जाम्पल में यहाँ पे सेवन और नाइन के लिए हमें कॉमन मल्टीपल ढूंढना था। सो, सेवन का टेबल मैंने राइट कर लिया है। सेवन के टेबल में सिक्सटी थ्री और नाइन के टेबल में भी सिक्सटी थ्री आ रहा है। सो, सेवन के टेबल में नाइन नंबर पे सिक्सटी थ्री आ रहा है और नाइन के टेबल में सेवन नंबर पे सिक्सटी थ्री आ रहा है। इसका मतलब क्या है, हमें सेवन को नाइन से मल्टीप्लाई करना है। सेवन के टेबल में नाइन नंबर पर, इसलिए नाइन से मल्टीप्लाई किया, और नाइन के टेबल में सेवन नंबर पर, इसलिए हम यहाँ पे सेवन से, इसका जो न्यूमरेटर है उस, उसको भी सेवन से मल्टीप्लाई करना है, इसका जो न्यूमरेटर है उसको भी नाइन से ही मल्टीप्लाई करना होगा। ओके, सो नाइन थ्री ज़ा ट्वेंटी सेवन आ रहा है यहाँ पे, ट्वेंटी सॉरी ट्वेंटी सेवन, और यहाँ पे हमारा आ रहा है सिक्सटी थ्री, नाइन सेवन ज़ा सिक्सटी थ्री। तो यहाँ पे बॉक्स है और यहाँ पे क्या है फाइव सेवन ज़ा थर्टी फाइव, यहाँ पे थर्टी फाइव और यहाँ पे sixty three. So common denominator मिल गया है। कॉमन डिनोमिनेटर के बाद जिसका न्यूमरेटर ग्रेटर नंबर वो फ्रैक्शन क्या रहेगा, ग्रेटर। सो यहाँ पे हम क्या करेंगे, ऐसा सिंबल देंगे। अगर यहाँ पे ऐसा आ रहा है तो यहाँ पे भी क्या होगा, ऐसा सिंबल आ जाएगा। ओके, सो अंडरस्टैंड सिंबल कैसे देना है। ओके, सो यहाँ पे भी फोर बाई इलेवन, यहाँ पे वन बाई फाइव। अगर हमें यहाँ पे क्या करना होगा, कॉमन डिनोमिनेटर, न्यूमरेटर सेम नहीं, डिनोमिनेटर भी सेम नहीं, हम क्या करेंगे डिनोमिनेटर को सेम करके लेंगे। डिनोमिनेटर अगर हमें सेम करना है सो हमें क्या करना होगा, देखो अभी हम क्या करेंगे, इलेवन का फाइव टेबल नहीं लिखते बैठेंगे, हम डायरेक्टली क्या कर लेते हैं, इलेवन को फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे और फाइव को इलेवन से मल्टीप्लाई करेंगे, तब भी हमें क्या मिल जाएगा, सेम नंबर मिल जाएगा। यहाँ पे देखो इसको फाइव से मल्टीप्लाई करती हूँ, इसको इलेवन से मल्टीप्लाई करती हूँ। अब देखो इसका यहाँ इसका जो डिनोमिनेटर है, इसके डिनोमिनेटर से इसको और इसका जो डिनोमिनेटर है इसके डिनोमिनेटर से इसको मल्टीप्लाई करेंगे, तो यहाँ पे फाइव इलेवन, यहाँ पे भी फाइव इलेवन, यानी कि सेम मिल जाएगा, मल्टीप्लिकेशन के बाद सेम आंसर मिल जाएगा। सो इसका मतलब क्या है, यहाँ पे देखो इसको फाइव से मल्टीप्लाई किया तो इसका जो न्यूमरेटर है उसको भी फाइव से मल्टीप्लाई, इसका इसको इलेवन से किया तो इसका जो न्यूमरेटर है उसको भी इलेवन से मल्टीप्लाई करना होगा। सो यहाँ पे क्या आ जाएगा देखते हैं हम, फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी और इलेवन फाइव ज़ा फिफ्टी फाइव आ गया। यहाँ पे यहाँ पे बॉक्स राइट कर लिया। अभी फाइव इलेवन ज़ा यानी कि यहाँ पे भी फिफ्टी फाइव आ गया और इसका न्यूमरेटर क्या है इलेवन। अभी डिनोमिनेटर सेम है तो न्यूमरेटर चेक करेंगे, जिसका न्यूमरेटर ग्रेटर नंबर वो फ्रैक्शन क्या रहेगा ग्रेटर, यानी कि यहाँ पे ऐसा सिंबल होगा, यहाँ पे ऐसा है तो यहाँ पे भी क्या होगा वैसा ही सिंबल होगा, क्योंकि इसका मल्टीप्लिकेशन का आंसर हमने नीचे लिखा था। सो आ गया समझ में कैसे हमें सिंबल पुट करना है। आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में बताना है। अगर कोई डाउट है सो आपको पूछना है कमेंट बॉक्स में। वीडियो कैसी लगी, अच्छी लगी तो लाइक करो और हमारे चैनल को क्या करो, सब्सक्राइब करो। ओके बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट प्रैक्टिस के साथ।